अगर आप फेस्बुक से पैसे कमाना चाहते हैं और आप उसे मेनत करें और वो ग्रो नहीं हो रहा या वो डेट हो चुका है तो मैं आज आपको इस वीडियो में छे ऐसे राज बताऊंगा जिसके करने से आपको आपका पेज दिनों में ग्रो करेगा और और गैने के लिए कर बताऊंगा जो भी तरीके बताऊंगा 100% बताऊंगा तो शुरू करते हैं आज की वीडियो मैं हूं महमत तारिक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अर्णवित तारिक तो बात करते हैं एक डेड़ पेज को ग्रो करने की या एक न्यूव पेज को ग्रो करने की तो चंद ऐस कमाल की होने वाली है मैं उमीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी देखें ताके कोई पॉइंट आपसे मिस ना हो और आपका पेज ग्रो होने में कोई मुश्किल ना हो तो शुरू करते हैं आज की वीडियो तो लंबर वान पे जो टिप आती है सबसे पहली और बहुत अगर आप अपने पेज पे अगर आप उरिजिनल कॉंटेंट डालेंगे तो उसके ग्रो करने के चांसिस बहुत ज़ादा होंगे अगर आप क्वापिराइट पे वर्क करते हो तो उसके चांसिस बहुत कम होंगे और उस पे एलो सुक्या भी खत्रा होगा लेकिन आपने पर आपको editing आनी चाहिए मैं आई बटन में link दे रहा हूं आप चेक कर लेना कि video editing कैसे करनी है Facebook के लिए लेकिन recommend मैं आपको करूंगा कि अपना original content ही डालें दूसरा यह point है वो बहुत important है और बहुत लोग इसको करने से शर्माते हैं वो है अपने friend को invite करना जी हां Facebook पे अगर अपने page बनाया है तो शर्माने की कोई जरूरत नहीं है अपने friend को ओधर invite करें इससे क्या होगा इससे आपके page की कुछ ना कुछ तो growth होगी मतलब आपको अगर आप 50 friends को invite करते हैं और आपको उसमें से 10 लोग follow करते हैं तो यह कुई आम बात नहीं है उन 10 friends को आपको बोले कि अपना उस page का sharing वो अपने timeline पे करें आप Facebook का algorithm कहते है कि जितनी जादा ideas पे उनके timeline पे page से video share की जाएगी उस पे ही उतना जादा chances होगा कि वो grow करें तो अमीद करता हूं यह चीज़ आपको समझ आगी है और अपने friend को यह लाजमी आपने invite करना है यह बहुत ही important होता है क आपने अगर दिन में पोस्टे करनी है तो minimum उनमें जो वकफा होना चाहिए जो डले होना चाहिए वो कम असकम एक पोस्ट है दूसरी पोस्ट के दरमियान दो गंटे को होना चाहिए यह नहीं है कि आपने एक दिन में पांच वीडियो अपलोड कर दी एक गंटे में और किसी ने नहीं बताया होगा अगर आप फेस्बुक पेज पर वर्क करते हैं तो इसी टाइम के अंदर आपने अपनी वीडियो टिक या जो भी आप उस पर अपलोड करते हैं जिस पेज को आप वाइरल करना चाहते हैं तो आपने छे से यारा बिच तक इसी डिरेक्शन में आपने वह पोस्ट करनी है अपनी पोस्ट और फिर जाकर उसको शेरिंग देनी है आप खुद फैसला करेंगे जब आपकी ग्रो होगी जब आप यह वीडियो देखने के पाद यह अमल करेंगे और आपको रिजल्ट सामने आगा तो तब आपके अपने भाई को आगे लाइ कि इस लिंक से यह फलानी वीडियो है और कोशिश करना गए वीडियो ही हो क्योंकि पिक का थोड़ा सा मसला हो जाता है नंबर फोर पी आता है कि आपने डिफरेंट काइंड आफ पोस्ट करनी है उससे मुराद उसको आपको यह मैं कहूंगा कि आपने दिन में अगर तीन य आजाएगा वो पेज फेस्बुक के टोप पे आना शुरू हो जाएगा दपैर को आपने उसी पेज पेज पे को वीडियो अप्लोड करनी है और शाम को या इमिलिंग में आपने को लिंक पोस्ट करना है अपने पेज से मतलक एडमन आईडी से और उसको शेरिंग नहीं दे पिक को शेरिंग नहीं वीडियो को आप शेरिंग दे सकते हैं अब सबसे पहली चीज़ फोटो उसके बाद वीडियो उसके बाद लिंक यह एक फार्मूला है बेसेकली जो के फेस्बुक का अलगोरिथम काम करता है जिसके तायत अगर आप प्रमोड करना चाहते हैं तो यह करना के डालनी है डेली की या एक दिन बाद कोई ऐसी पोस्ट लगानी है इमज के तोर पे के आप क्या चीज लाइक करते हैं अब मैं मिसाल देता चलूं आज तक आज कल मतलब क्रिकट का दोर चल रहा है हार तरफ पाकिसान और बंगलादेश का मैच हो रहा है इंडिया या किसी भी और किसी टीम का मैच हो रहा तो आपने एक अच्छी सी पिक बनानी है एक तरफ पाकिसान एक तरफ बंगलादेश दोनों को सामय रख देना और उपर ये लिख देना है कि आज का मैच कौन जितेगा तो निचे लोग कमंट करना शुरू हो जाएंगे जिस से आपकी औरियंस रीज करेगी आपको पेज को बोस्ट मिलेगी इसकी मिसाल कुछ ऐसे देता हूँ फेस्बुक पे बहुत पुरानी पोस्ट आप ले उस पे जाकर दस कमंट कर दे और वो टोप पे आ जाएगी बात आपको समझाने के यह चीज समझे किसी भी चीज को फेस्बुक का अल्गरिफम कहता है कि उस पे जितने जादा कमंट से होंगे उतने ही जादा उसके टॉप प्याने के चांसिज जादा होंगे यह एक बहुत ही इंपॉर्टर और गोल्डन टीप है आपके लिए कि अगर आपने कुछ परानी वीडियो को आपने रीज देनी है तो जाके उस जी का भी आप ले लें को फेक लेंडे या आपका उरिजेनल है तो इससे आपको फाइदा यह होगा कि आपने उधर जाके इसको ब्सब्यस के तोर पे इस्तमाल करना है बस्थो लिए कर देना है के बाद आप जो भी पोस्ट करेंगे वह आपकी शेरिंग आटो होगी के सामने आपकी पोस्ट एक दफा जरूर गुजरेगी जिससे आपको फाइदा यह होगा कि उधर उस पेज के फॉल्वर्स और वॉच्टेम बढ़ाने में आपको इंताई एहम किरदारवा कर सकती है तो याद रहे आपने इंस्टाग्राम में जाके अपने उस पेज को लिंक करना है उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो और यह कमाल की टिप्स अच्छी लगी होंगी अगर अच्छी लगी है तो बाई के चैनल को सब्क्राइब किये बिना नहीं जाना क्यूंकि बाई आपके लिए ऐसी ऐसी अच्छी वीडियो लेकि आता रहता है मिलते हैं एक औ और वीडियो के साथ अपने बाई को दो इंजाज़त अल्ला हाफीज